महबूबा मुफ्ती का एक अहम बयान इस सर्वे को लेकर और जो मंदिर मस्जिद हाल ही में विवाद हुए हैं उनको लेकर आया। उनका कहना है कि अब घर में घुसकर भी इस तरह की चीजें की जाएँगी। संभल को लेकर तीखी बयानबाजी देखी जा रही है, जिसमें अब महबूबा मुफ्ती का नाम भी सामने आ रहा है। इससे पहले डिंपल यादव ने भी बयान दिया था। उन्होंने कहा है कि अब लोग घरों में घुसेंगे और वहाँ पर भी सर्वे करेंगे।
अजमेर शरीफ जैसी श्राइन जहाँ मुसलमानों से ज्यादा हिंदू श्रद्धा रखते हैं, हिंदू लोग ज्यादा जाते हैं, मन्नत मांगते हैं और 800 साल पुरानी ये जियारत है, तो मुझे लगता है कि इसके बाद मुसलमानों के घरों में ढूंढना शुरू कर देंगे। तो ये तो मुल्क को बंटवारे की तरफ लेके जा रहा है, खून खराबे की तरफ लेके जा रहा है। जैसे हमने संभल उत्तर प्रदेश में देखा, चार पांच इनोसेंट लोगों, मासूम लोगों की जानें वहां गई। तो अगर यही सिलसिला चलता रहा तो खुदा ना खास्ता हम उन्नीस सौ सैंतालीस जैसे बंटवारे के वक्त में हमारे मुल्क के हालात हुए थे, जिस मुल्क की बुनियाद यहाँ के जो लीडरशिप थी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आजाद और बाकी जो हमारे सरदार पटेल, गांधी जी खासकर, जिन्होंने गांधी जी ने अपनी जान दे के इस मुल्क के सेक्युलर कल्चर की एक बुनियाद रखी, तो वो सारी बुनियादें हिलाई जा रही हैं, हिंदू मुस्लिम को आपस में लड़ाया जा रहा है।
ये ताजा तस्वीरें संभल की मस्जिद की हैं, जहाँ पर लोगों के आने जाने का सिलसिला जारी है। इस बीच हिमांशु हमारे सहयोगी लगातार संभल की इसी मस्जिद के बाहर से जुड़े हुए हैं। हिमांशु, जो अतिरिक्त पुलिस बल और रैपिड एक्शन फोर्स की तैनाती की गई है वो आज ही के दिन के लिए है या फिर इनकी संख्या धीरे-धीरे कम कर दी जाएगी कल से?
देखिए, आज की आज के अपडेट पर पुलिस की ज्यादा निगाह थी। आप देखिए, अब अगर आप एक नजर सिर्फ मस्जिद ही नहीं, आसपास के इस पूरे ग्राउंड पे जो ओपन एरिया है मस्जिद का, इधर अगर आप नजर डालेंगे तो सिर्फ और पुलिस और यहाँ पे मीडिया के अलावा और कोई नजर नहीं आएगा। ये सामने का जो रास्ता है आप देखिए, इसको पुलिस ने बैरिकेड और बाकायदा बंद कर दिया है, लेकिन अगर कोई पैदल आता है तो उसे आने दिया जा रहा है। इसके अलावा और इधर से कोई मूवमेंट नहीं है। लेकिन सोलह कंपनियां जो इस वक्त आज के लिए तैनात हैं पूरे संभल में, ये लोकल पुलिस के अलावा बता रहे जो बाहर से बुलाई गई हैं, जिनमें से पांच कंपनियां तो सिर्फ पीएसी की हैं। तो जो ये सोलह कंपनियां बाहर से बुलाई गई हैं, ये आज के लिए ज्यादा पुलिस का ध्यान था। और अब जिस तरीके से कोर्ट में अपडेट हुआ है तो अनुमान यही है कि जो जो सख्ती चारों तरफ है उसमें थोड़ी नरमी आएगी। लेकिन बाजार की अगर हम बात करें तो बाजार तो सोमवार को ही खुल गए थे, पूरा इलाका, स्कूल भी मंगलवार को खुल गए थे, तो शहर पूरी तरीके से सामान्य है, नॉर्मल है। आज की दिन की तैयारी थी, मस्जिद में नमाज थी, लोगों की इकट्ठा होना था, चूंकि जुमे की बात है। और 22 तारीख को अगर हम बात करें जो एफआईआर एक हुई है जिसमें यहाँ के सांसद और, और विधायक के बेटे का नाम है, तो यहीं से उसकी वो है, क्योंकि बताया गया जो वीडियो पुलिस की तरफ है कि जो बयान दिया गया था वो यहीं पर सांसद के द्वारा दिया गया था और उसको पुलिस ने ये माना कि ये लोगों की भीड़ को, अवैध भीड़ को जुटाने के लिए और उकसाने के लिहाज से किया गया।